आज हम इस वीडियो में एक दूसरे से जिडल्स पुछेंगे तो देखते हैं अबु मेरी पहली का जवाब दे पाता है या मैं उसकी का अबु पहले तो स्टाइब कर ठीक है ऐसी चीज जो उपर भी जाती है नीचे भी आती है लेकिन अपनी जगह से हिलती नहीं है ऐसी चीज जो उपर भी जाती है और नीचे भी आती है लेकिन अपनी जगह से हिलती नहीं है ऐसी कौन सी चीज होती है लिफ्ट नहीं हाँ पताम नहीं सीडी इसका आंसर है सीडी अब मैं अब उसे रिडल पूछती हूँ मेरी रिडल ये है कि दुनिया का सबसे विनाशकारी शस्र क्या है शस्र का मतलब पता है हथियार शस्र का मतलब है हथियार बताओ बताओ गदा बाना तल्वार नहीं कोई नहीं में से काच नहीं इसका सही आंसर है जीवा जीवा हाँ हमारी कैंची जैसी जवान ये है इसका सही आंसर अब मैं इससे बहुता हूं दीदी आप ये बताओ ऐसी जीज़ अगर आम उसको पानी पिलाए तो तो वो मर रहती है और को खाना के नायक तो ठीक रहती है ऐसी कौन से जीज़ है जिसे पानी पिलाए तो वो मर जाएगी पानी के बिना तो कोई रहे ही सकता इसका क्या आंसर होगा? मुझे नी बता इसका आंसर, तो बता. इसका आंसर... वीटेस लॉब में. आंसर तो मैं आवे बुलियो, कर जाद को कर दो. ये कहसा आंसर? इस रेडल का आंसर हम आपको लास में बताऊंगे, जो अब उने रेडल पुछी थी. तो मेरे रेडल ये है, कि एक लड़की ने बॉल को पैर से मारा, और वो बॉल टेन किलोमेटर दूर चली गई, और उसके पास वापिस भी आ गई. कैसे? क्योंकि उसने बॉल तो पैकी से आपास की तरफ, लेकिन दर्ती की वजा से वो वापिस उसके पास आ गई. इसका सरी आंसर है, कि लड़की ने बॉल को आस्मान की तरफ पैर से मारा था, वो गई तो थी आस्मान में, लेकिन अर्थ की ग्रैविटेशनल फोर्स की वजा से वो वापिस निचे आ गई. अब यूदे ने जो पहली पूछी थी, कि ऐसी चीज, जिसे खाना दो, तो तो जिन्दा रहती है, लेकिन अगर उसे पानी दो, तो वो मर जाती है, उसका आंसर है आग, अगर हम आग को पानी देंगे, तो वो मर जाएगी, खतम हो जाएगी. मिल्द है वाप गओ ने नेक्स वी और में, बाएगी.